आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि कैसे आप Poco F1 के अंदर डायनमिक पार्टिशन वाली रोम को इंस्टोल करें क्योंकि काफी लोगों को प्रोलम्स भी आरी इंस्टोल करने में हलाकि इस रोम का जो है डायनमिक पार्टिशन रोम एक आई हुए तो उसका आपका रोम इंस्टोल नहीं होता एरर भी आएगा उसके बाद दुवारा यानि कि फर्स्टाइम आपको दो वार फ्लस करना पड़ता है रोम को जो की पूरा डीटेल्स में बताऊंगा हलाकि डायनमिक पार्टिशन होता क्या है मैं आपको यहां पर समझाने से अच्छा आ है एंडोइड के लिए तो यहां पर आपको यह मिल जाएगा और यहां पर मैं कंप्लीट इंस्टोलेशन हो तो आपको दिखाऊंगा ही साथ आगे भी कुछ लास्ट में कुछ इंपोर्टेंट बाते भी रहेंगे जिनके बारें बताने वाले तो बीडो में लास्ट तक बन पहले चीज जो आपको करनी है वह तो आप अपना जो है जो भी रोम आप यूज करें कोई पोर्ट रोम हो या कोई कस्टम रोम यूज करें तो उसके अंदर से सिक्योटी जो भी लगा रहा है उनको हो सेको तो आप रिमूब कर देना अगर गूगल अकाउंट यूज करें जो है और अपने फोन का जितना भी डाटा है सारा कोपी आपको करके कहीं रख लेना है क्यूंकि आपका इंटरनल सारा जाने वाला यहां पर फॉर्मेट करना पड़ेगा अपना डाटा सारा कहीं कोपी कर लेना उसके बाद आपको यह सभी फाइल चाहिए जिनके बारे मैं अब ही मैं आपको बताऊंगा और यह सभी पाइल साप SD काड या फिर OTG स्टोरिज के अंदर रखना इंटरनल के अंदर बिल्कों मत रखना मैं भी SD काड पर रखा हूं क्यूंकि आपका जाये गा इंटरनल यहां पर डैनमिक पार्टिशन रिकवरी कर लेना है रोम आपको कर लेना है और जैसे कि यह साथ में आता अगर कोई वनीला आगया जाकर कि कभी आएगा रोम तो उसमें फिर अलग से आपको जीएफ रखना पड़ेगा बाकि यहां पे FW है और डिसेबल फॉर्स इंक्रिप्शन और लोग रख लेना जिनको यह डिक्रिप करके यूज करन है तो डिसेबल फॉर्स इंक्रिप्शन डाउनलोड करने की जरूत नहीं है यह रख लेनी है और जैसे कि बताए डाटा अपना सारा कोपी कर लेना तहीं चीज का ध्यान रखना होगा उसके बाद सिंपली आपको अपने फोन को ओफ कर देना है एन ओफ करने के बाद वालिम फोन का लोगो आएगा आपको जोड़ देना है अपनी रिकवरी पर बूट कर जाओगे जो भी आप रिकवरी यूज कर रहे हो उसके अंदर से पुरानी रोम को सिंपली इस तरीके से आपको वाइप कर देना हो वो भी आपको बताऊंगा एन उसके बाद फोर में डाटा य ठीक है अभी रिकवरी हम इंस्टोल नहीं किये हैं सिस्टम पार्टिशन वाली इनको यहां से वाइप और फॉरमेट डाटा इस तरीके से कर देना है उसके बाद यहां पर क्या करना होगा कि आपको यहां पर अपना इंस्टोल पर जाना है अब अपने स्टी गार्ड यहां करने की पर देख चुका है ऽुर्स पर आपको और इस आपको सायद और पर अपर बूट करेगा तो ब्लिंग इश्यू यां फिर स्टक होने का इशू धाती के देख चब करना है तो पहले वाइब कर लेना पहले दाटा कर लिएक करना है ऊन्सका बढ़ा लेता हूं और आप को यहां पर नियुक्सoutez नहीं जा करना इस त्रीके से इस वाली रिकभरी पर system partition वाली पर देना यह मिल जाता इसके अंदर और इसको यहां से clear करने के बाद आपको यहां पर करना है simply reboot to recovery इसके अंदर भी यहां पर करना होगा और जब आप बूट होकर के इस recovery पर आ जा वा पी से तब आपको वाइब पर जाना एडवाइब पर जाना और यहां पर यहां से यहां पे लोगर के आपको इसके करदेना है यहां पर आपने यहां पर दाइगा तो यहां पर roam को flush कर देने simply and roam के flush होने के बाद आपको last में यहां पर first time पे आप देखोगे तो कुछ इस तरीके का error भी देखने को मिल सकते हैं इसको simply ignore करना है wipe catch अभी आपको यहां पर कर देने ठीक है इसको जो है ignore कर देना यहां से आपको wipe catch करना है और आप देख सकतो अगर आपको encrypted ही यूज करने तो यह फ्लस करने जरूत नहीं पड़ेगी ठीक न यहां रोम तक फ्लस करो उसके बाद आगे क्या करता हूं आप देख सकतो यहां पर करने के बाद अब यहां पे आपको एक चीज़ दिखाता हूं जैसे मैं यहां पर reboot पे क्लिक करूँ अब यहां पर आपको एक चीज मैं दिखाता हूं जैसे reboot पे क्लिक किया swipe करने का आया है और उपर आप देख सकतो नो ओयस इंस्टॉल आर यू सो और यूबिस टू रिबूट यह चीज आपको देखने को मिलने वाला है तो आपको यहां पर रिबूट नहीं करना है यहां स पर आप जब वाइब करने जाओगे ब्राइन में इसका बढ़ाले तो थोड़ा स्था की सभी से क्लियर दिखे अब यहां पर जब आप वाइब के अंदर जाओगे तो पहले के मुकाबले आपको अलग ताइप के ओप्सन देखने मिलें बट वह तीन आपको यहां पर यहा अब आपको यहां पर इंस्टोल पर जागे अपने फोल्डर पर जहाँ भी आप रोम रखे हो उस फोल्डर पर सिंपली जाना है और वहां जाने के बाद फिर से आपको एप डबलू फ्लस करना है अब इस बार आपको कोई एरर देखने को नहीं मिलेगा तो यहां पर इंस् को हम यहाँ पर फ्लस कर लिंगे और जैसे कि विदा रोम अगर वनीला विल्द है तो रोम के बाद अपना जीएप सख़्ट करने एक बाद डिशेप्ट फॉस करने के बाद इसको आपको नहीं होने इस वाले को आपको ignore कर देना simply disable force encryption पर आएगा तो wipe catch करना है अब यहाँ पे आपको जो है format data simply करना है and format data करने के बाद में यहाँ पे जैसे आपका यह format data complete हो जाएगा तो अब आपको यहाँ पे reboot पे click करके simply reboot कर लेना है तो इस तरीके जो है आप अपने रोम को flush कर पाओगे इ 16 next तक ताकि यहाँ पे time जादा बैस नहीं और आप देखो गये तक complete यहाँ पे जो है यह install हो चुका है अभी बीड़ो आप skip मत करना आगे कुछ और चीज़े आपको बताने वाला हूं कि यह decrypt भी हो चुका है वह भी आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूं जैसे कि देख सकतो complete रोम यहाँ पे इंस्टोल हो गया कोई दिक्कत देखने को नहीं मिली है तब यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको दिखा दू कि रोम जो हमारा यहाँ पे डिक्रिप्ट हो चुका यह भी आपको दिखा दो यहाँ पर रूप ताकि कि किसी को कोई डाउट या कन्फूज अब आप आओगे यहाँ पर वाइप पे तो रिकवरी के आने अंदर आने के बाद वाइप पे जाके यहीं पर भी डॉल्विक कैच और डेटा यही तीन ओप्सन हर बार आपको वाइप करना होगा जब भी आप दूसरी रिकवरी जैसे जा रहे हो यहाँ से सिंप्ली अपन होना रूम जो है और आपको टूसरी कर देना है जैसे भाकी लिंवर्पसमें प्लत मत करते हो ने झाँ अगर आप किसी decrypted ROM से आ रहे हो, अगर किसी encrypted ROM से आ रहे हो, जैसे बाकी ROM में आप follow करते तो उफी तरीके से, अगर आप किसी encrypted से आते हो, तो format करने के बाद में ही reboot करना है, तो बिल्कुल जैसे normal आप बाकी ROM यूज करते थे, उफी तरीके से इसका भी installation रहने वाला है, जब आप द पस टाइम अधर किसी ROM से dynamic partition में आते हैं, और जब किसी अगर आप यहाँ पर जो है एक चीज़ और यहाँ पर काफी लोगों का doubt हो सकते हैं, तो क्या करना होगा, तो उसमें फिर आपको यही चीज़ करना होगा, simply आप dynamic partition recovery पे आओ, अपना non system या system EXT वाली recovery फ्लस कर दो, format data आपना कर लेना complete, उसके बार ROM फ्लस करके, format data करके reboot कर देना, उस पे भी इसी तरीके से, यानि कि follow करना है, जैसे आए हूँ उसी तरीके से format करके सारा चीज़ वापिस दूसरी ROM पे भी जाना है, बट dynamic partition में अगर आप जाना है, तो encrypted से encrypted में अगर जा रहे हो, तो format करके जान तो फिर आपको यहाँ पे format के जरौत नहीं, बट disable force encryption फ्लस करो, reboot कर सकते हो, तिस तरीके से यहाँ पे करना है, अब यहाँ पे इतनी चीज़े समझा दिया, अगर किसी को कोई doubt, कोई confusion होगा, तो पूछ लिजगा, starting में आपको mention भी कर दिया हूँ, dynamic partition बैसली होता क्या है, comment में पूछ लेगा, installation जो है complete यहाँ पे बता दिया हूँ, फिर भी यहाँ पे एक चीज़ और आपको यहाँ पे बता दूँ कि यह जो है, आप video skip मत करना, starting में आपको बोला हूँ, video skip मत करना, क्योंकि इसमें risk भी होता है, phone, dead or break जैसे बोले, तो भी होने का chance रहता है, बट जैसी कि बता है, अधर किसी रोम से पार्टिशन वाले में आते हो, डानमिक पार्टिशन में, तो फर्स्ट राम फ्लच करने के बाद, रिबूट करोगे, तो वहाँ पे swipe जब भी आता है, no OS आएगा, तो वापिस आप जो है, format करके, रिबूट करके, वापिस swipe करके, रोम मैं यहाँ पे complete बता चुका हूँ, बस आपी skip मत करना वीडियो, तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, यहाँ पे जो है, डानमिक पार्टिशन का इंस्टोलेशन, Poco F1 के लिए, आप कोई confusion होगा, तो comment में पूछ ले जागा, और इतनी मैनत के लिए, वीडियो अगर आपक इनको प्रेस करके ओल पे कर लिजे, ताकि एक लिए वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए, थैंक्स फोर वाचिंग,